फाइनली फाइनली हो गया अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट का शादी। इतने सारा फंक्शन हुआ और जियो का रिचार्ज महंगा हुआ और इसमें जो लोग पहुंचे थे भाई साहब, लालू प्रसाद का जलवा दिखाएंगे, Akhilesh Yadav का लाल टोपी हटना दिखाएंगे, Pawan singh का लॉलीपॉप पे गर्दा दिखाएंगे और इतना ही नहीं चिराग पासवान का एंट्री दिखाएंगे। तो पूरे अंत तक वीडियो को देखिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। चलो दोस्त, सबसे पहले बात करते हैं रवि किशन के बारे में। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में अगर सबसे ज्यादा आदर से, सम्मान से और ग्रैंड तरीके से welcome किया गया तो वो थे रवि किशन और रवि किशन की वाइफ। मानना पड़ेगा, वो लोग सबसे पहले तो एंटर किए, वहां पे फोटोशूट कराएं और उसके बाद अंबानी के घर में जाके शादी को पूरा एंजॉय किए, शादी देखे, भोज वोज खाएं और फिर वहां से अपना चले आए। इतना ही नहीं दोस्त, लालू प्रसाद यादव भी वहां पे पहुंचे थे और पहुंचते ही जानते हैं नीता अंबानी लालू प्रसाद यादव को रिसीव करने आई। और इतना ही नहीं, परिवार का सब लोग गया था, तेज तेजस्वी, Lalu yadav, राबड़ी देवी, तीन चार को उनकी बेटी जो है, वो सब लोग जो है वो फंक्शन में पहुंचा था। और सबसे ज्यादा कमाल का चीज तो हमको ये देखने को मिला कि Lalu yadav इतना दिन से या फिर अंबानी के घर तक आने से पहले तक व्हील चेयर पे बैठ के यात्रा कर रहे थे, लेकिन जब एंट्री की बारी आई तो व्हील चेयर पीछे रह गया। आराम से लालू प्रसाद यादव खड़े हुए और एकदम तड़ातड़ तड़ातड़ अंदर घुस के भोज लपेट दिए। एक और हैं बिहार के एक और बहुत बड़े तगड़े नेता हैं, सबसे हैंडसम नेता हैं और उनका नाम है चिराग पासवान। इनका भी बहुत तगड़े तरीके से welcome किया गया और सबसे कमाल का चीज तो इनमें हमको ये देखने को मिला कि चिराग पासवान जो है ना वो जेड प्लस सिक्योरिटी के साथ एंट्री मारे और वो चीज जो है ना पूरे बिहारियों को एकदम गर्व फील करा गया कि देखो भैया, अपने चिराग भैया जो है ना वो झकास एंट्री मारते हैं और एंट्री मारा है और इन्होंने भी खूब शादी को एंजॉय किया। चलो इनको इतना रिस्पेक्ट मिलना डिजर्व भी करता है क्योंकि बिहार के बहुत बड़े नेता है, बहुत बड़े, जितना सीट लड़े हैं उतना जीत गए हैं, पांच पांच सांसद के मालिक हैं ये, तो इनको नहीं रिस्पेक्ट दीजिएगा तो किसको दीजिएगा बाबू। चलो दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Pawan singh के बारे में। और आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं इनको देखने के लिए कि ये अंबानी के शादी में क्या जलवा मचाए, तो हम आपको एक्सक्लूसिव फोटो दिखाएंगे, एक्सक्लूसिव जो अभी तक आप नहीं देखे होंगे, लिख के ले लो, लिख के। और चलो शुरू से आपको शुरू करते हैं। सबसे पहले कार्ड आया और फ्लाइट में बैठ के गए, ये तो आप देखबे किए होंगे। और यहाँ पे ये भी देखने वाली बात है कि यहाँ पे Pawan singh के लिए स्वीट बुक था, स्वीट मतलब बहुत लग्जरी रूम होता है और यहाँ पे Pawan singh का नाम भी मौजूद था। खैर अंबानी का शादी है तो इतना तो सबके लिए किया होगा, इस बात को हम मानते हैं। उसके बाद Pawan singh रेडी वेडी हो गए रूम में। आप यहाँ पे तस्वीर देख सकते हैं, ये फोटो अभी नहीं देखे थे। चलिए एक स्टेप और आगे लेके चलते हैं और अब Pawan singh जा रहे हैं स्टेज पे प्रोग्राम करने, मतलब लॉलीपॉप गाने के लिए उनको बुलाया गया था और इस चीज के लिए ही Pawan singh वहां पे मौजूद होने वाले थे। और यहाँ पे जो चल के जा रहे हैं वो स्टेज पे ही प्रोग्राम करने जा रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉलीपॉप लागे लू का जलवा पूरे अंबानी हाउस में।
लेकिन रुको रुको रुको, एक चीज हमको अच्छा नहीं लगा और वो हम चाहते हैं आपके बीच लेके आए ताकि आपको भी तो पता चले कि किस तरीके से भेदभाव शायद कह सकते हैं किया गया है Pawan singh के साथ। हो सकता है बाद में फोटो आ जाए, लेकिन अभी नहीं आया है तो हमको तो यही लग रहा है। तो Pawan singh को फोटो जरूर डालना चाहिए। क्या हुआ है वो हम आपको बताते हैं। देखो हुआ ये, भोजपुरी से लेके हिंदी, बिजनेसमैन से लेके सीईओ तक जितने भी लोग अंबानी के घर के अंदर जा रहे थे उनका जो है सबसे पहले गेट पे ही, एंट्री से पहले ही फोटो शूट हो रहा था और वो फोटो जो है वो पूरा इंटरनेट, पूरा नेशनल न्यूज पे चल रहा था और तब जाके वो लोग एंटर कर रहे थे और बताया जा रहा था मिनटों मिनटों कि ये आदमी आ गए, ये आदमी आ गए, ये आदमी आ गए। और इस तरीके से Pawan singh का एक सिंगल फोटो नहीं आया है। इतना ही नहीं दोस्त, एक ओरिजिनल फोटो ऐसा नहीं है जिसमें आप देख सके अंबानी फैमिली या फिर किसी बड़े सुपरस्टार जैसे शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन, ये लोग के साथ और सुपरस्टार का फोटो आया है ना, उस तरीके से Pawan singh का किसी भी बड़े सुपरस्टार के साथ कोई भी फोटो अपलोड नहीं किया गया है कहीं भी और कहीं से लीक होके भी नहीं आया है। जबकि आप देख सकते हैं लालू प्रसाद यादव जब घर के अंदर एंट्री कर रहे हैं तो नीता अंबानी खुद आई हैं उनको welcome करने। बात करें अगर Akhilesh Yadav की तो उनको भी देखिए किस तरीके से घर वाले welcome कर रहे हैं, लेकिन इस तरीके से कोई भी जगह पे फोटो नहीं दिखा Pawan singh का। चलो वो लोग welcome नहीं करते, लेकिन घर के अंदर जाने के समय जिस तरीके से रवि किशन का आप ये फोटो देख सकते हैं उस तरीके से Pawan singh का भी तो आना चाहिए था ना। लेकिन भैया चलो जितना मिला उतना ही दुरुस्त। पहले तो भोजपुरी के सुपरस्टार को ऐसे ऐसे जगह पे पूछा भी नहीं जाता था, कम से कम पूछा तो गया यहाँ पे Pawan singh को। बाकी अगर बात करें गेस्ट में जलवा कायम करने का तो वो किए रवि किशन, और बाकी बात करें भोजपुरी में गाना तहलका मचाने का तो वो किए Pawan singh. भाई साहब क्या ही भयंकर भयंकर चीज जो है वो देखने को मिला। यहाँ पे आप देखिए Akhilesh Yadav एंट्री कर रहे हैं और एक चीज किसी ने नोटिस किया, Akhilesh Yadav के सर पे लाल टोपी नहीं है और ये बहुत कम चांस होता है कि कहीं भी Akhilesh Yadav जाएं तो वो लाल टोपी पहनते हैं, लेकिन यहाँ पे लाल टोपी नहीं पहने। बहुत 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 रेयर केस होता है जब रजनीकांत डांस करते हैं। और अंबानी के पैसों की शादी में जो 3000 करोड़ की शादी थी उसमें रजनीकांत को भी हम लोग नाचते देख लिए, बॉस नाचते देख लिए। चलिए आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं शाहरुख खान को। इनका वीडियो देख के तो आपका दिन ही बन जाएगा आज वाला। देखो ऐसा है ना, शाहरुख खान दुनिया के सबसे बड़े सुपरस्टारों के लिस्ट में आते हैं, लेकिन इनका जो ऑरा है ना वो इसलिए इतना ज़्यादा बड़ा है क्योंकि ये लोगों का इज्जत करना जानते हैं, बिल्कुल भी घमंड नहीं कि हाँ हाई कर देंगे हाई कर देंगे। अपने सीट पे बैठे हैं और छोटे बड़े सब सुपरस्टार से मिल रहे हैं। और हैरानी की बात तो ये है कि जब अमिताभ बच्चन मिले तो उनके पैर छू के आशीर्वाद लिया और लग रहा था ना कि एकदम मतलब शादी में एक लड़का नहीं होता है जो एकदम मस्तीखोर लड़का होता है, उस तरीके से शाहरुख खान चारों तरफ घूम रहे थे, एकदम जीरो ईगो जीरो घमंड, एकदम प्लेन पानी की तरह थे शाहरुख खान अंबानी के शादी में। नहीं भैया, हम तो यही कहेंगे शाहरुख खान वाला जीरो घमंड पॉलिसी सबको अपना लेना चाहिए। दुनिया के बड़े सुपरस्टारों की लिस्ट में आते हैं लेकिन सबसे ऐसे मिल रहे हैं तो ते कौना खेत के मुरई है रे।
एक से एक बाप लोग इसी भारत में है कि आपका जगह और आपका औकात बता के आपको नचा भी सकते हैं। नहीं नहीं दोस्त, चलो आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं अच्छे लोग इसलिए अच्छे होते हैं और इतना ज्यादा प्यार पाते हैं क्योंकि उनका जीरो गवर्नमेंट पॉलिसी होता है और कोई कैमरा नहीं था और कोई कैमरा के सामने स्टंट नहीं था, फिर भी सचिन तेंदुलकर जो क्रिकेट के भगवान कहे जाते हैं वो जब अमिताभ बच्चन से मिले तो सीधे जाके पैर छू लिए और प्रणाम किए और ये चीज तो गजबे वायरल चल रहा है। चलिए दोस्त आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं अंबानी के शादी में रवि किशन, प्रियंका चोपड़ा, शाहरुख खान, इन सारे बॉलीवुड के सुपरस्टार और भोजपुरी के सुपरस्टारों का जलवा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से प्रियंका चोपड़ा जो है वो दूल्हे राजा के गाड़ी के सामने एकदम डांस कर रही है तगड़े तरीके से। उसके बाद बात करें शाहरुख खान, तो हम बताएं ना चुलबुला लड़का जिसका उम्र 25-26 साल किस तरीके से रिएक्ट करता है शादी में, उस तरीके से शाहरुख खान भी यहाँ मौजूद थे। और बात करें रवि किशन और रवि किशन की पत्नी की, तो उन्होंने भी घर के अंदर जाके पति पत्नी का पूरा शादी कंप्लीट देखा और उसका प्रमाण ये रहा। हाँ हाँ हाँ, पता है आपकी आंखें जो है वो मनोज तिवारी, दिनेश लाल यादव निरहुआ, खेसारी लाल, अक्षरा सिंह और इन जैसे सुपरस्टारों को ढूंढने में लगी हुई है। तो हम आपको बता दें दिनेश लाल यादव निरहुआ जो है वो भी शादी में गए हुए थे, लेकिन नहीं नहीं अंबानी के शादी में नहीं, उनके डायरेक्टर हैं उनके शादी में, उनकी बेटी के शादी में जो है वो वहाँ मौजूद थे और कुछ इस तरीके की तस्वीरें जो है वो वायरल हुई। बात करें मनोज तिवारी की, तो उनको कोई भी इनविटेशन नहीं था, किसी भी सोशल मीडिया पे नहीं देखा गया, तो वो वहां मौजूद नहीं थे क्योंकि अंबानी के शादी में जब उतने बड़े बड़े लोग जा रहे हैं तो मनोज तिवारी भी जाते ही। चलो बात करें खेसारी लाल यादव और अक्षरा सिंह के बारे में, तो ये लोग को भी कार्ड आया है, लेकिन इनको रिसेप्शन वाला कार्ड आया है जो चौदह तारीख को ये लोग जाएगा। खैर इतना सारा जो है वो फंक्शन अंबानी के शादी में हुआ था और रिसेप्शन होगा कि नहीं होगा ये तो अंबानी जाने भगवान जाने, 50-50 चांस है। चलो दोस्त यहां तक वीडियो को देख लिए हैं तो एक लाइक तो कर ही सकते हैं, बाकी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी लोगों के पास।